अस्सलाम वालेकुम बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं हम English का Chapter नंबर फर्स्ट जो है T2 का आपका, वो Chapter जो है आपका उसका नाम है Tackel your problems wisely. अपनी प्रॉब्लम्स को आपने कैसे Tackel करना है, अपनी जो भी प्रॉब्लम्स आपके सामने आएंगी तो उनको कैसे आपने Tackel करना है, उनके साथ अपना अपनी कैसे मुकाबला करना है। वाइजली कितनी होशियारी से, मतलब कि कितनी समझदारी से, जो भी प्रॉब्लम आपके सामने आए तो समझदारी से इन प्रॉब्लम्स को कैसे हल किया जाता है। तो स्टार्ट करते हैं हम। क्या है? Long long ago there lived a pair of parrots on a green banyan tree. तो बहुत पहले पहले की बात है, बहुत पहले की बात है, there lived a pair of parrots. तो वहाँ पर, कहाँ पर, कहीं पर रहते थे, क्या रहते थे? ए पेयर ऑफ पैरोट्स, एक जोड़ा था, पैरोट्स का जोड़ा था। On a green banyan tree, एक बरगद के पेड़ पर जो है पैरोट्स का ये जोड़ा जो है, एक पेयर जो है रहता था। तो the banyan tree stood on the bank of a wide river. तो ये बनियान ट्री कहाँ पर था, इसकी लोकेशन कहाँ थी, किस जगह पर था ये? तो the banyan tree stood on the bank of a river, the parrots lived there happily. तो एक दरिया, एक खुला दरिया, बड़ा दरिया था, उसके किनारे पे जो है ये जो है दरिया के किनारे पर जो है ये बरगद का एक बड़ा पेड़ था, जिस पेड़ के ऊपर जो है ये पैरोट्स का जोड़ा रहता था। तो the parrots lived there happily, तो ये पैरोट्स जो है वहाँ पर रहते थे। तो कैसे रहते थे? खुशी से रहते थे, बहुत हैप्पी थे, बहुत खुश थे। तो now this part of the river was the favourite swimming swimming spot for prince of Bilaspur. तो अब क्या है, now this part of the river, अब जो ये हिस्सा था दरिया का, was the favourite swimming spot for the prince of Bilaspur. ये प्रिंस जो है, बादशाह जो था बिलासपुर का, उसके लिए जो है ये वाला स्पॉट स्विमिंग करने के लिए जो है उसको बहुत ही अच्छा लगता था, उसको फेवरेट था, उसका पसंदीदा स्पॉट था, उसकी पसंदीदा जगह थी दरिया में ये वाली जगह जहाँ पर वो ये नहाता था, स्विमिंग करता था। तो the prince loved to ride and hunt. तो अक्सर क्या है, मतलब कि the Prince, ये जो बादशाह था, ये इसको लव, इसको पसंद था, क्या पसंद था इसको? To ride and hunt. Ride क्या हुआ, मतलब कि राइड करना, जाना सफ़र पर कहीं भी, एंड हंट और शिकार करना। तो after a hot dusty ride on one of his fine horses, अब क्या, after a hot dusty ride, अब एक राइड के बाद एक हॉट गर्म डस्टी मतलब हो जाता है ना सफ़र में बहुत गड्ढा वगैरह ये वो तो इसमें एक ऐसी राइड के बाद द प्रिंस लाइक नथिंग अब प्रिंस क्या चाहता था? उसको कुछ पसंद नहीं था बट क्या? Better than to have a lazy swim in the cool water अब वो चाहता था कि अब इतना मैं जो है राइड करके आया हूँ, इसमें सफ़र में मैं थक गया हूँ, ये वो सब कुछ चीज़ें मुझे प्रॉब्लम आई तो अब मुझे बेटर लग रहा है कि मैं क्या करूँ, स्विम करूँ। अब मैं जो है यहाँ पर इस पानी में जो है तैरूँ, मैं यहाँ पर अपना नहाऊँ तो थोड़ा सा मैं जो है फ्रेश हो जाऊँ। तो one day in the spring the mother parrot laid some eggs. तो अब क्या हुआ, इस मदर पैरोट ने जो है अंडे दे दिए। द पैरोट्स वर डिलाइटेड, और ये जो पैरोट्स अब थे, अब क्या डिलाइटेड थे, बहुत ही खुश थे क्योंकि अब इनने अंडे दिए थे। तो the in the afternoon the branch in the afternoon in the afternoon they sat happily on branch and watched the prince slapping splashing about in the water in the river below. तो अब क्या हुआ, इन द आफ्टरनून, आफ्टरनून में उनने क्या देखा, they sat happily on a branch. अब वो बड़ी खुशी से जो है उस कहीं पर ब्रांच पर किसी शाख पर बैठे थे। एंड वॉच द प्रिंस, अब वो क्या देख रहे थे, प्रिंस को देख रहे थे। Splashing about in the water below. अब वो जो है स्प्लैशिंग मतलब कि पानी का छिड़कना, चाहे फिर वो मुंह पर बॉडी पर, मतलब कि वो पानी जो है अपने ऊपर डाल रहा था। इन द रिवर बिलो, नीचे जो दरिया था उस दरिया में जो है ये पानी के साथ जो है खेल रहा था या कुछ और कर रहा था, अपने ऊपर जो है पानी डाल रहा था। बट इन द इवनिंग, अब क्या हुआ, लेकिन इन द इवनिंग, अब शाम का वक्त, when they return to their nest, जब वो अपने घोंसले में वापस आए, कौन, यही पैरट्स जो दो थे ये अब अपने घोंसले में वापस आए शाम को। They found that their eggs had disappeared. तो अब उनने क्या देखा कि they found that their eggs had disappeared. Disappeared क्या होना, गायब हो जाना। तो वो जब वहाँ पर शाम के टाइम अपने घोंसले में वापस पहुँचे तो उनने क्या देखा कि उनके जो है एग्स जो थे वो डिसअपियर हो गए। They twittered about in the sadness and flew in circles to search for their eggs. तो अब क्या हुआ, they twittered about in sadness, अब वो उधर इधर चिल्लाने लगे। And flew in the circles to search for their eggs. अब जब उनने वो देखा कि हमारे एग्स जो हैं वो डिसअपियर हो गए हैं, तो उन्होंने क्या किया, अब वो घूमने लगे सर्कल्स में, वहाँ पर घूमने लगे, ढूंढने लगे कि कहीं हमारे एग्स यहीं पर तो नहीं है या गिर गए हों या कहीं और हों। तो after some time the father parrot saw the tail of a long snake slithering into a hole at the base of a tree. After some time अब कुछ वक्त के बाद क्या हुआ? The father parrot saw the tail of a long snake जो ये मेल पैरोट था, इसने देखा, क्या देखा? The tail of a long snake एक दुम देखी इसने, एक लम, लंबी सी दुम इसने देखी किसकी? सांप की slithering into a hole at the base of at the base of the tree अब इसने देखा एक सांप जो है वो उस अपने बिल में जा रहा है स्लिथरिंग मतलब क्या हुआ इसका एक्चुअल मीनिंग मतलब कि किसी भी सरफेस पर किसी चीज़ का ट्विस्ट करके चलना, घूम कर चलना मतलब कि जैसा सांप चलता है तो यहाँ पर सांप के चलने को बताया तो ये इस्तेमाल किया गया कि सांप जो है वो ऐसे घूम कर अपने होल में जा रहा था, अपने बिल में जा रहा था। तो इस पैरट ने इसको देख लिया कि ये he knew that what had exactly happened अब इसको मालूम हो गया कि एग्जैक्टली यहाँ पर हुआ क्या है। तो अब क्या हुआ? The parrots fluttered from branch to branch and made such a noise that they woke up their friend the owl. अब जो है जब इनको ये हो गया तो अब ये घूमने लगे। The parrots fluttered from branch to branch and made such a noise अब ये अब शाखों से एक शाख से दूसरी शाख पर जाने लगे, चिल्लाने लगे और इनने ऐसा शोर मचाया कि they woke up their friend the owl अब इन्होंने जो है इतना शोर मचाया कि उनका जो फ्रेंड ओल था वो जो है उठ गया। The parrot suspected that the snake had eaten up their eggs तो अब पैरोट ने जो है उसने क्या किया? उनको शक हुआ कि इसने जो है हमारे ये जो है अंडे जो हैं वो किसने खाए हैं? स्नेक ने जो है इनके एग्स जो हैं खाए हैं। The parrot suspected that the snake has eaten up their eggs तो इनको शक हुआ कि ये जो है इसी ने किया है काम सारा, ये स्नेक जो है हमने देखा वहाँ पर तो इसी ने हमारे अंडों को जो है खाया है। <clears throat> So they told the owl about the missing eggs and the snake अब क्या हुआ, इसने जो है कहा, किससे? किससे कहा? अब जो उनका फ्रेंड ओल वहाँ पर उठा था वेकअप वो उठा था तो उससे उनने बात की और उसको जो है ये सारा माजरा बताया कि हमको जो है लगता है कि ये काम किसका है? स्नेक का ही है। तो अब उनने क्या देखा? ये काम स्नेक का है तो उसने उससे क्या कहा? They also express the idea of leaving the tree forever अब उनने क्या किया? उसने उनसे कहा कि अब जो है मैं इसको छोड़ दूँगा ट्री को। उन्होंने ये आइडिया उसको बताया कि हम ट्री को जो है अब छोड़ रहे हैं। हम नहीं रहेंगे इस ट्री पर। अब के बाद हम इस ट्री को यहाँ से <clears throat> ट्री पर नहीं रहेंगे। तो ये था यहाँ पर आपका चैप्टर का ये पहला वाला पेज। तो अब स्टार्ट करते हैं दूसरा पेज।
तो हाँ तो अब क्या हुआ? इनने ओल को जो है सारा माजरा बताया और कह दिया कि ये स्नेक ने जो है हमारे साथ ऐसा किया। तो अब जो है हम ये अपना ओल जो है, अपना जो ये घर है, हमारा घोंसला जो है हमारा बना हुआ है इस पेड़ पर, हम इसको छोड़कर कहीं और चले जाएँगे। The owl listened the to their story to their sad story अब जो है ओल जो है वहाँ पर बैठा था तो उसने listen to their sad story अब उसने उनकी वो जो है सैड स्टोरी जो ये काफ़ी दुख भरी कहानी थी इनकी तो इसने सुनी। He nodded his head and rolled his eyes तो इसने अपने he nodded his head nod क्या हुआ? मतलब अपने सर को हिलाना। He nodded his head his head and rolled his eyes और अपनी आँखों को जो है रोल किया। Don't worry my friends और उनको दिलासा दिया। Don't worry आपको अब फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे दोस्त सेड the ओल अब इस ओल ने इनसे कहा कि कोई बात नहीं है, आपको अब फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। You must not think of leaving your nest and going away because of that horrible horrid snake you can get rid of him easily तो अब इसने क्या कहा ओल ने? You must not think of leaving your nest आपको नहीं सोचना चाहिए ऐसा कि आप अपने घर को जो है छोड़ दो, अपने घोंसले को जो है छोड़ दो एंड गोइंग अवे और कहीं और चले जाओ because of the horrid horrid snake इस स्नेक की वजह से, इस सांप की वजह से जो है यहाँ पर आपको जिसको जिससे आप डरने लगे हो तो इस सांप की वजह से आप ये क्यों जाकर छोड़ दोगे अपनी जगह? तो आपको ऐसा नहीं करना है। तो इनने क्या किया फिर? You get rid of him easily तुम जो है आसानी से इससे जो है आपको क्या मिलेगी? आप आसानी से जो है इससे नजात मिल सकती है आपको। आप इसको छोड़, आप इसको जो है ख़त्म कर सकते हो, आप यहीं पर रह सकते हो। तो द पैरोट्स लुक पजल तो अब ये जो पैरोट्स थे, ये क्या? ये दे लुक पजल अब वो परेशान हो गए पजल हो गए, वो परेशान हो गए कि अब हम करें तो करें क्या? खुद कह रहे हैं कि हम यहाँ से चले जाएँ, लेकिन जो है इनका फ्रेंड जो है उसने इनसे कहा कि नहीं, आपको यहाँ से जाना नहीं है। तो अब जो है ये पज़ल हो गए, परेशान हो गए, हम अब करें क्या, यहाँ से जाए या नहीं जाए? अब इनने फिर से इसे कहा इज़ इट रियली पॉसिबल क्या ये सच में मुमकिन है? बट how से सेड दे उन्होंने कहा, अगर ये आप हमें बताएँ ये पॉसिबल है, अगर है तो कैसे? सेड दे दे पैरोट्स ने उनसे कहा, अपने फ्रेंड से पूछा कि सच बताओ, अगर ये मुमकिन है, अगर ये पॉसिबल है तो बताओ कैसे ये पॉसिबल है? The owl stared blinking his eye large round eyes अब इसने अपनी वो बड़ी बड़ी आँखों को जो है ब्लिंक किया, झपका Go to the place where the prince has left his clothes and ornaments तो अब क्या कहता है ये ओल इनसे? गो टू द प्लेस उस जगह पे जाओ where the prince has left his clothes and ornaments तो जहाँ पर जो है प्रिंस ने लेफ़्ट किए हैं, छोड़े हैं अपने कपड़े और अपने जेवरात जो उसको बादशाह को लगे होते हैं तो वो वहाँ पर नहा रहा था तो उसने वो कपड़े वगैरह निकाल के रखे थे। तो और अपने वो जेवरात भी निकाले थे तो सेड द ओल इस ओल ने इससे कहा pick up the prince's gold bangles and drop it into the snake hole आप जो है, उनको उठा के लाओ वहाँ से, कोई उसकी गोल्ड की बैंगल वगैरह मतलब कि आप वहाँ से कोई चीज़ उठा के लाओ and drop it into the snake hole और इसको उठा के आप जो है यहाँ पर स्नेक के होल में डाल दो। The parrots did not understand what this was all about तो ये जो पैरट्स थे डिड नॉट अंडरस्टैंड इनको जो है ये बात समझ में नहीं है आई what this was all about ये जो बताया है ओल ने ऐसा कीजिए तो ये क्यों कहा है इन्होंने? But they trusted the owl and they respected his wisdom तो but they trusted the owl उन्होंने जो है भरोसा किया उस पर ओल पर and they respected their wisdom उसकी काबिलियत, उसकी, उस पर उनको कोई शक नहीं था तो उनने उसको क्या किया? रेस्पेक्ट की उसके डिसीज़न की जो उसने उनसे कहा, उनने किया। They thank the owl उन्होंने थैंक किया ओल को, ठीक है। And immediately flew towards the river और जल्दी से फ़ौरन ही वहाँ से वो उड़ गए दरिया के तरफ़। The father owl parrot picked up the prince's gold bangle with the mother parrot flapped her wings and screamed loudly. अब क्या हुआ? The father parrot pick up the prince bangle. उस प्रिंस की जो गोल्ड की वहाँ पर बैंगल थी, उसको उठाकर वहाँ से भाग गया। While the mother parrot flapped her wings और वहाँ पर क्या किया? जो मदर पैरोट थी, उसने अपने फ्लैग ये विंग्स को, अपने इन पंखों को जो है ज़ोर से जकड़ा फ्लैप्ड किया एंड स्क्रीम लाउडली और ज़ोर से चिल्लाया। तो the prince guards were sitting on the bank of river when they hear the noise they looked here and there तो अब जो है इस बादशाह के जो गार्ड्स थे, वो भी they were sitting on the bank of river दरिया के किनारे पर जो है वो सो रहे थे। When they hear the noise जब उन्होंने इस नॉइज़ को सुना and they looked here and there और उनने देखा इधर उधर की तरफ़ वो आप देखने लगे। They were surprised to see the parrots flying off with the prince bangle तो दे वर सरप्राइज्ड वो क्या हो गए? हैरान हो गए to see the parrots flying with off with the prince bangle अब देख रहे हैं ये इस बादशाह की जो है, ये बैंगल जो है उठा कर ले गए हैं और ये अब देख रहे हैं उसको परेशान हो गए कि ये क्या हो गया। And chase the and the guards roasted themselves and chase the parrots वो गॉड्स जो हैं जल्दी से उठ गए एंड चेज द पैरोट्स वो जल्दी से उठ गए और जो है चेज करने लगे, दौड़ने लगे इन पैरोट्स के पीछे। The parrots flew around just out of reach of the guards तो अब जो है पैरोट्स जो है भाग गए Just out of reach of the guards in guards की रीच से इनकी जहाँ तक ये पहुँच सकते थे, वहाँ से ये जो है दूर चले गए। At last it flew directly over the snake's hole अब क्या हुआ? आखिरकार जो है it flew directly over the snake's hole ये उड़ गए कहाँ पर? सीधा उन स्नेक के होल के जहाँ पर वो सांप का बिल था, वहीं से ये गुजर गए and drop the gold bangle into the snake hole और अब जो है सो सांप का जो बिल था उसमें जो है इस बैंगल को छोड़ दिया। And it then perched on and it then perched on the high branch और फिर जो है इस बैंगल को जो है छोड़ दिया सांप के बिल पे और खुद जो है दूर बैठ गए किसी शाख पर और देखने लगे। तो the snake was startled by the arrival of the bangle and poked its head out of the hole to see what was going on. Just as it did so, the guards arrived and so on them drew his stick and killed the snake. अब क्या हुआ? The snake was startled by the arrival of the bangle. अब जो है ये स्नेक अपने बिल में बैठा था तो जब से ये बैंगल उसके अंदर उस बिल में गिरी तो ये परेशान हो गया, ये क्या हो गया, अचानक से जो है ऐसा कुछ हो गया। तो इसने क्या किया, जब ये परेशान हो गए ये कैसे आ गई, तो ही पोक्ड his head, इसने अपने सर को जो है अपने बिल से बाहर निकाला and to see what was going on. इसने दे इसने सोचा मैं अपना देखूँगा ज़रा ये क्या हो रहा है, मेरे बिल में जो है ये चीज़ आई है। तो ही इसने अपने जो है सर को बाहर निकाला। What was going on, just as it did so the guards arrived. जो ही इसने अपने सर को बाहर निकाला द गार्ड्स अराइव्ड और ये जो है गार्ड्स वहाँ पर आ पहुँचे। And one of them drew the sticks और एक ने अपनी जो है लाठी निकाली एंड किल्ड द स्नेक और इस सांप को जो है मार दिया। Then that was the end of the snake और यही जो है इस स्नेक का, इस सांप का जो है वो खात्मा था। The parrots were overjoyed अब जो है पैरोट्स काफ़ी खुश हो गए क्योंकि वो जो है सांप ने जो उनके साथ किया था वही इसने उनके साथ वापस किया। They thanked their friend the owl and praised his intelligence अब उनने थैंक किया अपने दोस्त को the owl and praised his intelligence और उसकी इंटेलिजेंस, उसकी काबिलियत की जो है काफ़ी तारीफ़ की। आफ्टर अ फ्यू मंथ्स और कुछ महीनों के बाद the mother parrot laid some more eggs और जो है मदर पैरोट थी, जो फीमेल पैरोट थी, उसने जो है और अंडे दिए and baby parrots hatched out और जो है उन अंडों से जो है बेबी पैरोट्स, छोटे बच्चे जो है पैरोट्स के बाहर आए। The parrots continue to live happily in the tree for many years. तो अब जो है पैरोट्स जो है उसके बाद तो हैप्पीली जो है रहने लगे उस वहाँ पर बहुत सारे सालों तक फिर वो वहीं उसी पेड़ पर काफ़ी खुशी से रहे। तो ये हो गया आपका चैप्टर कंप्लीट। तो इस चैप्टर का मकसद क्या था? मतलब कि इस चैप्टर से आपको अब क्या समझ में आया? समझ में ये चीज़, बात ये समझनी है कि इसमें आपको जो है क्या कहा गया है, कैसे बताया गया है, इसमें आपको कैसे मतलब समझाना है, समझाने की कोशिश की गई है कि हर चीज़ का जो है हल होता है, लेकिन होता कैसे है? मतलब वाइजली दिमाग से सोच कर मतलब कि कैसे उनको ओल ने जो है एक एक अच्छा सा रास्ता बताया जिसकी वजह से उनको खुद भी कोई नुकसान नहीं मिला और जो है वो सांप भी जो है, जो उनका दुश्मन था, वो भी जो है मर गया, वो भी ख़त्म हो गया, उनका दुश्मन भी ख़त्म हो गया और उनने उसको प्रॉब्लम से जो है Tackel किया बहुत ही आसानी से मतलब अपने दिमाग का इस्तेमाल किया और उन पैरोट्स को जो स्कीम बताई तो उनने किया, नहीं तो पैरोट्स ने सोचा था कि हम वो घर छोड़ ही देंगे, वहाँ से निकल जाएँगे। लेकिन उनको जो है फिर उनका मतलब एक मतलब फिर उनको जो है प्रॉब्लम का Tackel करने का तरीका जो है ओल ने बताया कि किस तरह से आप अपनी इस प्रॉब्लम को Tackel करो, आप अपना घर क्यों छोड़ोगे? मतलब कि आप इसको Tackel करो, उनने और सांप को मार ही दिया और एट लास्ट वो सांप मर गया और फिर से वो दोबारा खुशी खुशी रहने लगे। तो अब आपको समझ में आया होगा कि इसका मतलब इस चैप्टर का पढ़ने का मकसद क्या था हमारे लिए कि हमको इस बात को समझना है कि किस तरह से हमें अपने दिमाग को लगाकर, अपने माइंड को यूज़ कर कर हर किसी प्रॉब्लम को, हर किसी मुसीबत का जो है हल जो है अपने दिमाग से, अपनी काबिलियत से, अपनी जहन को इस्तेमाल करके जो है हमने हर चीज़ का हल जो है निकालना है। तो अच्छा अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।